हेई welcome back to our channel दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बात आउंगा how to reset phone setting किसी भी वाज़ा से अगर आप अपने phone setting को reset करना चाहते हो तो कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको phone में setting में जाना है phone के setting में जाने के बाद दिरे दिरे scroll करके नीचा आएंगे उसके बाद apps में जाना है next यह पर आपके साहबने सारे application का list आजाएगा आप उपर में जो setting पर दिक रहा है इसके उपर क्लिक करके सार्च करने सेटिंग करने के बाद सेटिंग Box आ गया है तो सेटिंग्स पर क्लिक करना है उसके बाद यहां से settings का सारे data को डिलीट करना होगा तो यह पर clear online पर क्ल आई हुआ तो आप second step को follow किजिए, second step को follow करने के लिए फिर से आपको phone के settings में जाना है, settings को खोलने के बाद उपर में आपको search बाद देखने के लिए मिलेगा, यह पर search का नहीं factory reset, तो आप देख सकते हो factory reset का option आ गया है, तो उसको पर हम click करेंगे, factory reset के अंदर आपको कुछ इस तरह के interface देखने के लिए मिलेगा, आपके phone में जितने सरे account, contact, photos, videos, apps बागरा जो भी है, सब कुछ delete हो जाएगा, और आपके phone पर पहले से जितने सरे default setting था, और reset हो जाएगा, तो mobile को reset करने से पहले, आपके phone में साड़े data का backup ले लिजिए, क्योंकि reset करने के बाद, सब उसके बाद अगर आपके phone में MI account login है, तो उसका भी password डालना होगा, फिर next पर click करेंगे, उसके बाद आपसे confirm किया जाएगा, क्या आप आपने phone से साड़े data को खोने के लिए तैयर हो, यदि आपका उतर हाँ है, तो next step का option दबाईए, आपसे दूबड़ा पूछ हो जाएग और आपके phone में जितने से default setting था, ओ भी set हो जाएगा, तो इस तरीके से आप अपना phone और phone का setting को reset कर सेकतो, उम्मीद करतों कि ये वीडियो आपके लिए वहवात ही helpful था, तो आपके वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया